हेलो हिमाचल वासियों, क्या हाल है? आइए जानते हैं हिमाचल प्रदेश की बड़ी खबर और आज शाम तक के हिमाचल की मुख्य समाचार पर नजर डालते हैं। इससे पहले आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कैबिनेट मीटिंग आज शाम साढ़े पाँच बजे बुलाई है बैठक, बजट सत्र में रखे जाने वाले विधेयकों पर चर्चा संभव। जी मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने चल रहे बजट सत्र के बीच कैबिनेट की बैठक शुक्रवार शाम को बुलाई है। विधानसभा की कार्यवाही पूरी होने के बाद शाम साढ़े पाँच बजे यह बैठक होगी। इससे बजट सत्र के दौरान रखे जाने वाले विधेयकों को मंजूरी किया जा सकता है। वहीं राज्य में औद्योगिक निवेश लाने के लिए नया इन्वेस्टमेंट ब्यूरो सरकार बनाना चाह रही है। इस बारे में मुख्यमंत्री ने बजट में भी ऐलान कर चुका है। एसएमसी शिक्षकों को राहत देगी सरकार, बजट भाषण पर सीएम का जवाब, सभी गारंटियां पूरा करेगी सरकार। जी मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने बजट भाषण के जवाब में एसएमसी शिक्षकों के लिए बड़ा फैसला लिया है। सीएम ने कहा कि एसएमसी शिक्षकों के लिए बजट में वोकेशनल टीचर्स की तर्ज पर बजट का प्रावधान किया गया है। उन्होंने कहा कि प्रदेश भर पचहत्तर हजार करोड़ का कर्ज है। पूर्व सरकार ने छठे वेतन आयोग में कर्मचारियों को डीएम और एरियर नहीं दिया। वहीं प्रदेश सरकार पर दस हजार करोड़ की देनदारी है। वहीं बता दें कि सरकार बनने के बाद लगातार कर्ज लेना पड़ रहा है। वहीं जनवरी में तेरह सौ करोड़, फरवरी में पंद्रह सौ करोड़ और मार्च में पंद्रह सौ करोड़ का कर्ज लेना पड़ा। वहीं तीन महीनों में तैंतालीस सौ करोड़ का कर्ज लिया गया है। वहीं राज्य सरकार बजट में योजनाओं को शामिल नहीं करती तो भविष्य में भी ऋण लेना पड़ता। बंद हो जाएगी हर महीने मिलने वाली 125 यूनिट फ्री बिजली, सीएम ने विधानसभा में दिया जवाब। जय हिमाचल प्रदेश में घरेलू बिजली उपभोक्ताओं को मिल रहा हर महीने 125 यूनिट मुफ्त बिजली का लाभ जारी रहेगा। हिमाचल प्रदेश विधानसभा में विपक्ष के सदस्य विनोद कुमार, दीपराज और प्रकाश राणा ने सरकार से इस बारे में सवाल पूछा था। वहीं बता दें कि हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू की ओर से लिखित जवाब मिला कि प्रदेश में एक जुलाई 2022 से मिल रहा एक सौ पच्चीस यूनिट मुफ्त बिजली का लाभ जारी रहेगा। इससे प्रदेश भर के करीब सोलह लाख बिजली उपभोक्ता लाभान्वित हो रहे हैं। हिमाचल में सीएम सुखाश्रय सहायता कोष में जमा हुआ इतना धन, अब तक किसी को नहीं मिली मदद। जी हां, हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ लेने के बाद सुखविंदर सिंह सुक्खू सचिवालय में जाकर अनाथालय गए थे। वह ग्यारह दिसंबर 2022 को शपथ लेने के इक्कीस दिन बाद एक जनवरी 2023 को मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने शिमला में मुख्यमंत्री सुखाश्रय सहायता कोष की स्थापना की। इसके लिए उन्होंने 101 करोड़ रुपए का कोष भी स्थापित किया। वहीं हिमाचल प्रदेश में विभिन्न संस्थाओं और निजी मदद के बाद अब तक सड़सठ लाख पंद्रह हजार नौ सौ तिरपन रुपये सुखाश्रय सहायता कोष में जमा हो चुके हैं, लेकिन अब तक इससे किसी को भी मदद नहीं मिल सकी है। किन्नौर में अमृतपाल सिंह की तलाश, सीएम ने जारी किया हाई अलर्ट, होटल सरायों में पुलिस मार रही है छापी। जी वारिस पंजाब दे के प्रमुख अमृतपाल की तलाश में पंजाब पुलिस 18 मार्च से लगातार सर्च ऑपरेशन चला रही है, लेकिन अभी तक कामयाबी नहीं मिल पाई है। पुलिस को शक है कि अमृतपाल पंजाब से निकलकर आसपास के राज्यों में जाकर छिप गया है। इसी के चलते पड़ोसी राज्यों में भी तलाश अभियान चलाया जा रहा है। वहीं खबर मिली है कि हिमाचल प्रदेश के किन्नौर में अमृतपाल सिंह की तलाश की जा रही है। वहीं किन्नौर के स्थित होटलों, सरायों, होम होम स्टे में इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट और पुलिस विभाग की टीम संयुक्त सर्च ऑपरेशन चला रही है। वहीं होटलों में रुके पर्यटकों से पूछताछ की जा रही है कि साथ ही शहर के कई स्थानों पर नाकाबंदी कर गाड़ियों की तलाशी ली जा रही है।
हिमाचल के साठ संस्थानों में नहीं है सोनोलॉजिस्ट, रेडियोलॉजिस्ट, स्वास्थ्य मंत्री बोले जल्द भर जाएंगे पद। जिस साल 2023-24 के लिए मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने तीन हजार एक सौ उनचालीस करोड़ का बजट पेश किया है। सरकार आने वाले वक्त में स्वास्थ्य सुविधाओं में बड़े बदलाव का दावा कर रही है, लेकिन इस बीच विधानसभा के एक लिखित जवाब में हैरान कर देने वाला आंकड़ा सामने आया है। बता दें कि हिमाचल प्रदेश में साठ ऐसे संस्थान हैं जहां सोनोलॉजिस्ट और रेडियोलॉजिस्ट नहीं नहीं है। इसकी वजह से आम जनता को खासी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। वहीं भरमौर विधानसभा क्षेत्र से विधायक डॉक्टर जनक राजा ने विधानसभा सत्र के दौरान यह प्रश्न उठाया। हिमाचल प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर धनीराम शांडिल की ओर से लिखित जवाब में यह जानकारी साझा की गई। हिमाचल प्रदेश में जब्त होगी नशा तस्करों की संपत्ति, कार्रवाई के लिए बनाया जाएगा सलाहकार बोर्ड। जिस सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कहा कि ड्रग माफिया पर कार्रवाई के लिए प्रदेश सरकार सलाहकार बोर्ड बनाएगी। इसके अलावा सरकार ने नशा तस्करों की संपत्तियों पर भी जब्त करने का भी फैसला ले लिया है। निराश्रित बच्चों को पालेगी सरकार, कमजोर वर्गों के कल्याण को बाईस करोड़ का बजट प्रस्तावित। जे मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने प्रदेश की बागडोर संभालते ही यह संदेश दिया है कि हिमाचल की नवगठित सरकार निराश्रित बच्चों, महिलाओं और अन्य कमजोर वर्गों के अभिभावक अथवा संरक्षक के रूप में कार्य करेगी। वहीं अनाथ बच्चों को चिल्ड्रन ऑफ the state के रूप में अपनाने और सत्ताईस वर्ष की आयु तक उन्हें अपनाने के निर्णय ने एक और विपक्षी दलों को चुप्पी साधने पर मजबूर किया है। वहीं समाज के विभिन्न वर्गों ने सरकार के इस कदम की सराहना की है। बता दें कि वर्तमान सरकार ने महिलाओं, बच्चों और अन्य कमजोर वर्गों की सामाजिक सुरक्षा एवं उनके कल्याण के लिए बाईस करोड़ रुपए का बजट प्रस्तावित किया है। वहीं वरिष्ठ नागरिकों, अनाथ एवं दिव्यांग बच्चों और निराश्रित महिलाओं के लिए एकीकृत आवासीय परिसर के रूप में आदर्श ग्राम सुखाश्रय परिसर की घोषणा ने मुख्यमंत्री की असहाय एवं आवासीन लोगों के प्रति संवेदनाओं को गहरे से प्रकट किया। बता दें कि इन परिसरों में चार सौ आवासीय के रहने की सुविधा होगी। पीएम मोदी और वित्त मंत्री से मुलाकात से पहले विश्व बैंक के अध्यक्ष अजय बंगा कोरोना पॉजिटिव। जब विश्व बैंक के अध्यक्ष मनोनीत होने के बाद विभिन्न प्रदेशों के दौरे के क्रम में भारत पहुंचे अजय बंगा कोविड संक्रमित पाए गए हैं, जिसके कारण उनकी मुलाकातों का कार्यक्रम गड़बड़ हो गया है। वहीं अमेरिका के राजदूतावास के एक प्रवक्ता ने शुक्रवार को यहां बताया कि कल यहां पहुंचे श्री बंगा कोविड पॉजिटिव पाए जाने के बाद स्थानीय नियमों के अनुसार एकांत में रह रहे हैं। भीषण सड़क हादसे में चार अध्यापकों की मौत, कई घायल, टक्कर के बाद चकनाचूर हो गई गाड़ी। जे पंजाब के फिरोजपुर जिला के शुक्रवार सुबह हुए एक भीषण सड़क हादसे में चार लोगों की दर्दनाक मौत होने की खबर है। मरने वाले सभी अध्यापक बताए जा रहे हैं। जानकारी के अनुसार आपको बता दें कि इस भीषण सड़क हादसे में अन्य कुछ अध्यापक घायल भी हुए हैं, जिन्हें इलाज के लिए अस्पताल ले जाया गया है। वहीं हादसे की सूचना पाकर मौके पर पहुंची पुलिस जांच पड़ताल और आगे की कार्रवाई में जुट गई है। एक्सपोजर विजिट पर विदेश जाएंगे शिक्षक, केंद्र सरकार की समग्र शिक्षा विभाग के प्रस्ताव को मंजूरी। जे हिमाचल प्रदेश के विभिन्न जिलों के शिक्षक एजुकेशनल एक्सपोजर विजिट पर जाएंगे। पहली बार शिक्षकों को एक्सपोजर विजिट के लिए विदेश जाने का मौका मिल रहा है। इसमें शिक्षा विभाग के शिक्षक ऑस्ट्रेलिया, फिनलैंड, सिंगापुर का विजिट करेंगे। जो शिक्षक इस विजिट पर जाएंगे उनकी यात्रा की सभी व्यवस्था राज्य स्तर पर की जाएगी। वहीं दरअसल समग्र शिक्षा विभाग ने हिमाचल के शिक्षकों को यह मौका देने के लिए केंद्र के समक्ष प्रस्ताव रखा था, जिसके लिए केंद्र सरकार ने भी हामी भर दी है।
इससे हर साल 10-10 के बैच में आधार पर शिक्षक भेजे जाएंगे। वही शेड्यूल क्या रहेगा, कौन शिक्षक जाएंगे, ये विभाग अपने स्तर पर तय करेगा। इस विजिट के लिए वही शिक्षक चुने जाएंगे जिन्होंने वास्तविक रूप से न सिर्फ अपने विद्यालय बल्कि अन्य विद्यालयों के शिक्षकों को आदर्श विद्यालय के रूप में विकसित करने के लिए वास्तविक रूप से सार्थक पहल की हो। बीपीएल छात्रों का खर्चा उठाएगी प्रदेश सरकार। जी हाँ, प्रदेश के प्राइवेट स्कूलों में गरीब और आर्थिक रूप से कमजोर बच्चे फीस नहीं देंगे, इनकी फीस का खर्चा पूरी तरह से प्रदेश सरकार उठाएगी। ऐसे बच्चे जो ईडब्ल्यूएस और बीपीएल श्रेणी से आते हैं उन्हें पच्चीस फीसदी सीटों पर एडमिशन देनी होगी और पढ़ाई का खर्चा प्रदेश सरकार उठाएगी। वहीं नई सत्र से यह व्यवस्था सभी स्कूलों में लागू होगी। हालांकि प्रदेश हाईकोर्ट ने सभी स्कूलों को पहले ही यह आदेश जारी कर दिए हैं, लेकिन अभी भी स्कूलों में इन आदेशों की पालना नहीं हो रहा है। वहीं खासकर प्राइवेट स्कूल इन आदेशों को लागू नहीं कर रहे हैं। वहीं प्रारंभिक शिक्षा निदेशक घनश्याम चंद्र ने सभी प्राइवेट स्कूलों के प्रतिनिधियों के साथ बैठक बैठक की। वहीं बैठक में स्कूलों में गरीब बच्चों को मिलने वाली इस छूट के बारे में पूरी डिटेल दी गई। इस दौरान स्कूल प्रतिनिधियों को बताया गया कि स्कूलों में न केवल पच्चीस फीसदी सीटें बच्चों के लिए आरक्षित होंगी, बल्कि फीस में छूट भी बच्चों को दी जाएगी। पुलिस हॉस्पिटल में महिलाओं के लिए मेमोग्राफी कैंप, स्तन कैंसर पर जागरूकता अभियान। जी अस्पताल में मेमोग्राफी शिविर आयोजित किया गया। इस मौके पर अस्पताल के डॉक्टर अभिषेक कपिला की निगरानी 45 वर्ष से अधिक उम्र की महिलाओं की मेमोग्राफी कर जांच की गई। वहीं हस्ता के डॉक्टर अभिषेक कपिला ने बताया कि महिलाओं में स्तन कैंसर की बीमारी आम देखने को मिल रही है। इसके लिए मेमोग्राफी कराना महिलाओं के लिए भी महत्वपूर्ण है, क्योंकि भारत में मृत्यु का प्रमुख कारण स्तन कैंसर है। उन्होंने बताया कि तेरह ही तेरह मिशन के सहयोग से लाए गए शिविर में पैंतालीस वर्ष से ऊपर की महिलाओं का मेमोग्राफी टेस्ट किया गया है। चलिए वो चलता है शाम की आखिरी खबर। पंजाब से भाग चुका है अमृतपाल, उत्तराखंड या महाराष्ट्र में छिपे होने का शक, रेड को गई पुलिस। जवारिस पंजाब दे के चीफ ऑफ खालिस्तान समर्थक अमृतपाल सिंह को छठे दिन भी पंजाब पुलिस गिरफ्तार नहीं कर पाई है। पुलिस सूत्रों की माने तो वह पंजाब से भाग गया है। पुलिस को उसके उत्तराखंड में होने का शक है। वहीं पंजाब से भागकर वह हरियाणा गया था। पुलिस को महाराष्ट्र के नांदेड़ में भी अमृतपाल के छिपे होने का इनपुट मिले हैं। वहीं बता दें कि पंजाब पुलिस की टीमें वहां रेड करने के लिए रवाना हो गई है। पंजाब के पड़ोसी राज्यों के अलावा उत्तराखंड में भी अमृतपाल के लिए अलर्ट जारी कर दिया गया है। इतना नहीं, गुरु घरों की भी जांच की जा रही है। दोस्तों, आज शाम की खबरों का सिलसिला समाप्त होता है। अगर जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।